हाय दोस्तों, हाय गाइस, हमारे YouTube channel HP machinery Jaipur all India में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारी कंपनी का नाम है HP Machinery jaipur। हमारा एड्रेस है प्लॉट नंबर एक सौ छप्पन, बालाजी विहार पैंतीस, न्यू ट्रांसपोर्ट नगर, टोडी मोड़, सीकर रोड, हरमाड़ा, जयपुर, राजस्थान। दोस्तों, ये हमारा एड्रेस है और ये हमारी कंपनी है दोस्तों। यहाँ पे ये देखिए हमारी कंपनी है। यहाँ पे रोज़ नए नए मॉडल में गन्ना जूस मशीनें तैयार होती हैं एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी की सुविधा दी जाती है। दोस्तों, आप भी डिलीवरी लेने के लिए जो स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है उस पे आप संपर्क करके या फिर व्हाट्सएप मैसेज करके अपना ऑल इंडिया से ऑर्डर बुकिंग करवा सकते हैं एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी ले सकते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में हमारी ऑनलाइन बुकिंग की सुविधा उपलब्ध है। दोस्तों, ये देख रहे हैं दोस्तों, ये पीछे जनरेटर है इस मशीन में, आगे ये क्रेशर लगी हुई है। इधर से बात करते हैं फर्स्ट, ये देखिए सामने का मॉडल दिखाते हैं आपको सबसे पहले। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लेटेस्ट मॉडल। इसको महिंद्रा कमांडर जीप वाला मॉडल बोलते हैं, पीछे इंजन, बैक इंजन वाला मॉडल बोलते हैं। इसमें बात करें दोस्तों, देखिए क्रेशर की, तो इसमें हमारी एचपी कंपनी का इसमें क्रेशर लगा हुआ है। ये देखिए हमारी एचपी कंपनी का, एचपी जयपुर कंपनी का क्रेशर लगा हुआ है। दोस्तों, इधर से बात करते हैं टायर्स की, तो इसमें एमआरएफ कंपनी के टायर लगे हैं। ये देखिए एमआरएफ कंपनी के चारों टायर छः सोलह के महिंद्रा कमांडर जीप के इसमें टायर लगे हुए हैं। बात करें दोस्तों इधर लाइटिंग की, तो इसमें ये देखिए इसमें एक अल्टरनेटर लगा हुआ है। ये हमारी कंपनी के द्वारा बनाई हुई मशीन है और इसमें एक अल्टरनेटर लगा है। ये जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होती है इसमें लाइट ऑटोमेटिक ये लाइट बनाता है और ये बैटरी को करंट देता है। बैटरी से ये आगे की हेडलाइटिंग है, पीछे की लाइटिंग है, वो जलती है दोस्तों। इसके बाद में अगला स्टेप बताते हैं दोस्तों इसके गियर के बारे में। ये जो गियर देख रहे हैं ये महिंद्रा कमांडर जीप का गियर बॉक्स है दोस्तों। ये तीन गियर वाली गाड़ी है, बहुत ही बढ़िया गियर बॉक्स है। इसके बाद में ये इसका क्लच लीवर है दोस्तों, ये इसका ब्रेक लीवर है और ये इसका एक्सीलेटर लीवर है। दोस्तों ये ब्रेक लीवर है और ये इसमें लिक्विड वाला ब्रेक मास्टर बोलते हैं इसको। इसमें ब्रेक लिक्विड डालता है तो हर दस दिन में एक बार इस ढक्कन को खोल के इसका ब्रेक ऑयल चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार ऑयल ख़त्म हो जाता है तो आगे कहीं गाड़ी इधर उधर लगने की संभावना बढ़ जाती है। तो हर दस दिन में एक बार इसका ऑयल चेक करते रहना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों ये देखिए मारुति वाला बहुत ही बढ़िया पावर स्टेयरिंग, बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त। इसके बाद में ये चाबी देख रहे हैं, ये लाइट की चाबी है दोस्तों। जैसे ही गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो इस चाबी को नीचे दबाना है और जैसे ही गाड़ी बंद करोगे तो इस चाबी को जीरो पे करके ऊपर उठाना है। इसके बाद में ये इसका हॉर्न है। इसके अगली स्टेप बताते हैं दोस्तों। ये देखिए बहुत ही बढ़िया मारुति का फ्लेक्सिबल, बहुत ही शानदार सीट, आरामदायक सीट दोस्तों। ये आगे करने का इसका होता है, ये लॉक है इसका, जैसे इसको ऊपर करके आगे खींचे आगे हो जाएगी, पीछे हो जाएगी, ये भी पीछे हो जाता है। ये देखिए इसका लॉक यहाँ पे है। इसके बाद में दोस्तों देखिए ये सीट के नीचे हमने एक बॉक्स बनाया है जिसमें बहुत ही बढ़िया सामान रख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सामान रख सकते हैं। हमने अच्छा स्पेस देके इसको बनाया है। इसके बाद में दोस्तों आपको बैक से दिखाते हैं। ये इसका बैक मॉडल है दोस्तों। इसको पीछे जनरेटर वाली मशीन बोलते हैं। ये जनरेटर की बात करें तो इसमें देखिए भारत मास्टर का ये जनरेटर लगा है। बहुत ही बढ़िया इसकी डीजल सर्विस है, रनिंग सर्विस है, माइलेज सर्विस है, बहुत ही अच्छा वाला इसका सर्विस है। बात करें दोस्तों इधर से डिप्रेशन की, तो ये देखिए महिंद्रा कमांडर जी का डिप्रेशन है। ये इसमें कबाड़ी पाटे स्प्रिंग लगाया हमने, ये एक्स्ट्रा वजन के लिए स्प्रिंगें भी लगा दी। अब दोस्तों इसके ऑयल सर्विस के बारे में बताते हैं। ये डिप्रेशन है, इस डिप्रेशन का ऑयल कैसे चेंज करते हैं। ये नट देख रहे हैं, देखिए ये ये नट को खोल के महीने में एक बार इसका ऑयल चेक कर लेना चाहिए इस नट के द्वारा, और कम हो जाए तो इस नट से ऑयल भर देना चाहिए, सीआइल भरता है इसमें। इसके बाद में ये जनरेटर होता है दोस्तों, इस जनरेटर की ऑयल सर्विस कैसे की जाती है, देखिए ये हैंडल लगाते हैं, हैंडल के नीचे आते हैं कोने में ये नट दिख रहा है, इस बड़े वाले नट को खोल के पहली बार अगर गाड़ी ले रहे हैं तो हर तीसरे या चौथे दिन में इसको खोल के ऑयल निकाल दो और फिर ऊपर से साढ़े तीन लीटर यहाँ से ये नट खोल के टापे से साढ़े तीन लीटर कंपनी का ऑयल ही डाले। अगली सर्विस अगर आप आठ से दस घंटे चला रहे हैं तो लगभग चालीस से पैंतालीस दिन में इसका ऑयल चेंज हो जाना चाहिए दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों ये रसवंती है, तो इस क्रेशर का आपको ऑयल चेंज करना बता रहे हैं कि कैसे ऑयल चेंज होगा। ये देखो रोलर है दोस्तों, ये दोनों रोलर होते हैं और ये बुश होता है, एक दो तीन और चार, ये बुश होता है। बुश में देखो यहाँ पे एक होल होता है, इसमें भी, इसमें ऊपर भी है और ऐसे इस साइड में भी है। इन चारों होल में रो, रोज दोस्तों ऑयल दिया जाता है, रोज सुबह सुबह। इसको सूखी नहीं चलाना है, नहीं तो ये बुश कट जाएंगे। इसके बाद में ये गिरारी है, ये बेरिंग है, ये बेरिंग है और ये गिरारी, इसमें दो तीन दिन से ग्रीस लगाना चाहिए। इसके बाद में जो गाड़ी है इसकी ग्रीसिंग सर्विस, ये देखिए आगे के टायर हैं, टायर के पास में देखो ये पिन्ने दिख रही हैं, कबाड़ी पाटे की ये पिन्ने दिख रही हैं। इन पिन्नों में ग्रीस गन से ग्रीस भरना चाहिए। ऐसे ही पीछे है, ऐसे चारों टायरों में है। इसके बाद में दोस्तों ये देखो आगे पुली है और ये शाफ्टिंग होती है और ये होल दिख रहा है, देखो हाउसिंग में वो होल दिख रहा है। इसमें हर पंद्रह दिन से एक बार ग्रीस भरना चाहिए। ये बैरिंग है देखो शाफ्टिंग का, इसमें देखो होल दिख रहा है। ऐसे ही चारों कबाड़ी पाटे हैं। ये गेयर के नीचे देखो, ये गेयर के पीछे चौकड़ी है, क्रॉस है, ये है, ये इधर दिख रही है। प्लस ये जनरेटर के पास में चौकड़ी दिख रही है, जनरेटर का व्हील होता है, शाफ्टिंग होती है, उस चौकड़ी में ग्रीस हर पंद्रह बीस दिन से ग्रीस भरना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों ये गियर बॉक्स है, कनेक्टर साइड से आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये नट है, इस नट के द्वारा निकाला जाता है ऑयल, और ये नट देखिए बीच में ये नट है, इसके द्वारा इस में गियर ऑयल भरा जाता है। तो हर बीस दिन से महीने में एक बार इसको चेक कर लेना चाहिए। इसमें सीआइल भरा जाता है दोस्तों। और आगे आपको दिखाते हैं इधर से ड्राइवर साइड से, ये ड्राइवर साइड है और ये क्लच बेरिंग है दोस्तों, रिलीज बेरिंग बोलते हैं। इसमें भी हर दस दिन से पाँच सात दिन से इसमें ग्रीस भरना चाहिए। आगे वाला मॉडल दिखाते हैं दोस्तों, ये देखिए, ये बहुत ही ज़बरदस्त मॉडल, बहुत ही शानदार मॉडल दोस्तों। ये लोडिंग गाड़ी बोलते हैं, इसमें जनरेटर आगे होता है, आगे जूस मशीन लगी रहती है और पीछे इसमें ट्राली होती है। दोस्तों पहले इसकी बात कर लेते हैं। इसमें भी वही भारत मास्टर का जनरेटर लगा है, बारह एच पी का इसमें जनरेटर है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लेटेस्ट, बहुत ही शानदार मॉडल। आगे ये इसमें भी अल्टरनेटर लगा है बैटरी को चार्जिंग करने का, और इसको दोस्तों सेल्फ स्टार्ट मॉडल बोलते हैं। ये देखिए सेल्फ, बहुत ही बढ़िया ऑटो ले कंपनी का इसमें सेल्फ है। ये इसमें सेल्फ लगा हुआ है दोस्तों। और इधर से दिखाते हैं आपको स्टार्ट करके ये कैसे स्टार्ट होती है। करो स्टार्ट, न्यूट्रल है, हाँ स्टार्ट करिए। ये देखिए दोस्तों, ये सेल्फ स्टार्ट होता है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार मॉडल, सेल्फ स्टार्ट। ये देखिए गाड़ी को सेल्फ हो गया। दोबारा एक बार आपको और दिखाते हैं कैसे सेल्फ स्टार्ट होती है। करिए स्टार्ट, देखिए सेल्फ स्टार्ट करके दिखाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, सेल्फ स्टार्ट मॉडल, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लेटेस्ट कंपनी का सेल्फ लगाते हैं हम और बहुत ही शानदार मॉडल है दोस्तों। तो आगे इसकी भी स्टीप बताते हैं क्या क्या इसमें सुविधा है, क्या क्या स्टीप है इसकी। दोस्तों ये लाइटिंग की सुविधा है इसमें, बहुत ही बढ़िया हेवी ये छः सोलह के टायर्स हैं इसमें, सारे नए टायर हैं। और बात करें इधर से ट्राली की दोस्तों, तो देखिए बहुत ही बड़ी वाली ट्राली है, लगभग एक से डेढ़ टन माल इसमें लोडिंग कर सकते हैं दोस्तों। इधर से बात करें अंदर से ट्राली, तो बहुत ही लंबी वाली और चौड़ी वाली ट्राली है। ये एक स्टेपनी हम एक्स्ट्रा देते हैं, ऊपर गाड़ी के फाइबर लगा है। और इधर से दिखाते हैं दोस्तों कबानी पाटे और इसका सस्पेंशन। ये देखिए दोस्तों इसके कबानी पाटे हैं, ये दोनों तरफ इसके एक एक स्प्रिंग लगा के हमने सस्पेंशन लगाया है। डिप्रेशन की बात करें तो ये महिंद्रा कमांडर जीप वाला डिप्रेशन है दोस्तों। और इधर से दिखा रहे हैं दोस्तों, ये देखिए इसमें महिंद्रा कमांडर जीप का गियर बॉक्स लगा है और ये मारुति का पावर स्टेयरिंग। इसके बाद में ये लाइट का चाबी है दोस्तों, और ये सेल्फ स्टार्ट का चाबी है, और ये इसका हॉर्न है। और ये देखो आरामदायक एक सीट लगाया हमने, बहुत ही बढ़िया फ्लेक्सिबल आरामदायक, बहुत ही शानदार, बहुत ही लेटेस्ट। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सीट बना लगाई है, बहुत ही अच्छा सीट, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लेटेस्ट। तो दोस्तों आप भी घर बैठे ऑनलाइन बुकिंग करवा सकते हैं एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी ले सकते हैं। देखिए इसकी बैटरी दिखाते हैं, इधर से हुई है ये इसकी एमरोन कंपनी का बैटरी है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया साठ एम्पियर का बैटरी है। और इसकी बात करें तो दोस्तों इसको पंचर वाला मॉडल बना के देंगे। यहाँ इसका हेड आएगा हवा भरने का और ट्राली के अंदर इसकी टंकी आएगी। तो इसको अभी इसका काम चल रहा है, इसको पंचर वाला सिस्टम बनाएंगे, चलता फिरता पंचर का दुकान। इसके बाद में दोस्तों ये देखिए अगला मॉडल, बेल्ट वाला मॉडल, ये भी बहुत ही बढ़िया दस एच पी जनरेटर, हमारी एच पी कंपनी का इसमें क्रेशर और पीछे सीट लगा हुआ एक बॉक्स, या आगे चलने वाला मॉडल है। इसके बाद में दोस्तों ये आगे पीछे वाला चलने वाला मॉडल है। अगला मॉडल आपको दिखाते हैं, ये भी आगे पीछे चलने वाला है और गिरारी सिस्टम लगा हुआ है दोस्तों। ये भी आगे पीछे चलने वाला मॉडल है दोस्तों और गिरारी सिस्टम, ये देखिए टायर के पास में गिरारी लगा है। इसके बाद में अगला मॉडल ये महिंद्रा कमांडर जी पीछे जनरेटर वाला मॉडल। दोस्तों आप भी जो स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है या फिर हमारा एड्रेस है प्लॉट नंबर एक सौ छप्पन बालाजी विहार पैंतीस, न्यू ट्रांसपोर्ट नगर, टोडी मोड़, सीकर रोड, जयपुर, राजस्थान। इस एड्रेस पे भी आप बुकिंग कर सकते हैं एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी ले सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। थैंक यू, धन्यवाद।